शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कौन है ये कौन है तो भी गया अब ये मच्छा सोच के आगे जर्म के पीचे इंका जर्म के लिए सब्सक्राइब हम के लाओे ये ओम के लाओे तो में इंका झारो एम वचाना झाल शब टून झाल झाल यार राज्यूबन्या वरातो माजाता को यार। को को मम्मी वो तो डूब रहे में क्या करूँ मम्मी अबंस प्म्मी अबंस अबंस ये में क्या लाद अबंस झाल झाल हुआ हुआ है चुप हुचा देखो प्लीज चुप हुचा देखो प्लीज चुप हुचा देखो हुसला रखो सब्टिक हो जाएगा अभी कैसा है बच्छा कुछ कहा नहीं जा सकता सर मामला सिरियोस है की भाड़ती कि युआ हुचा के लिव का ब्लीज ब्लाकर्श आठीच कि अचुप हुचा फ्लाधिर्स केक्या हुचा कर दोड़ीकिए हुचा हुचा recognize और चुप संधुर्स प्लीज प्लीज चभंल रोड़ती है वैं हVer공 जब किसमेरी राहूरौ के साथ ही होला है परीति तुम्हें तो अपने गरव होना चाहिए उसने किसी जान बचाई अब किसी कि जान बचाने बादूर बच्चे कभी देखने को पर नहीं है जोप्ती सर्फ, अब कैसा है मेरा नहीं? इस वोके अब खत्रे की कोई बात नहीं है यसे बहुत बादूर है इनका बच्चा अस्तमा होने के बागजूद उस आदमी को बचाने के लिए पानी में कुछ पड़ा लेकिन अब उसकी जान को कोई खत्रा नहीं है हाँ, अगर थोड़ी सी देर और हो जाती है फिर बचाना मुश्किल हो जाता इसके लिए कभी उमती बच्चा है एक बार भी नहीं सचा उसने की वो अपनी जान खत्रे में डाल रहा है आप लोगों को बहुत परिशानी है ना नहीं बेटा आपनी तो हमारा सर गर्प से उचा किया है कैसी तवियत है बेटा आपकी आप बेटा ये अभी जीत अंकल है सी आइडी से इस्पेक्टर अभी जीत अरे तुम जानते हो मजे मैंने आपके होगा दयांकल के हादूर के किसे सुने मुझे बड़ा होकर आप जिसा बनना है क्यों नहीं बिल्कुल बिल्कुल बेटा अच्छा ये बताओ के इस अभुआ कैसे वह आदमी एक एक अंकल को कुर्सी से बाल का पुल्वर फेग रहते आपने उनका चेहरा देखा कौन थे उलो रात के तीन बज़रे थे बात अंधेरा था अरे वाँ आपको तो अंधेरे से भी डर नहीं लगता मैं तो रात को तीन बज़े अकेले बातरूम भी नहीं जा सकता अरे यह विशी हैं जिनके जान आपने बचाई थी थैंक यू बेटा अगर आप नहीं होते तो आज में जिन्दा नहीं होता मेरी समझ मेन है नही कि मैं मैं राहूल का शुकरिया कैसे अदा करो मेरी ली रहुल किसी बटवान के अव्तार से कम अगर ही अपनी जिन्दगी ख़त्रे में नहीं डालता तो आज तो अज तो मैं विद्वा नहीं ऐसी बाते मि उसे नहीं निकालते बागवान का शुक्र है कि मेरा बिटा राहुला और रिशी दोनों सलाम लाते है मेरी तो समझ में नहीं आता कि वो कौन लोग है जो मेरा सोहाग हो जागना चाहते है अब ये तो आप लोग ही बताईए मिस्तर रिशी आपकी किसी से कोई दुष्मन ही? नहीं सद रेरा तो कोई दुष्मन नहीं है वोई तो दुष्मन है रिशी जी वरना आप पर ऐसे चानलेवा हमला क्यो करता हो अब बिसनस में छोटी मोडी टक्राव तो होते ही रहती है पर ऐसा कोई नहीं जो मेरी जाहन लेना चाहेगा अब फूरी बार फिर से बताईए रिशॉर्ट पहुचने के पहले से अच्छी हम रिशॉर्ट गयते है हमारी शादी के अन्वरसरी बनाने और फिर हमेशा की तरह आखरी मिनिट पर रिशॉर्ट के अजन मीटिंग आ गई फिर मैंने श्रीया से कहा कि वो रिशॉर्ट पहुचने चेकिन करें मैं जलते जल उसे वहीं जोइन करूँगा तो आप रिशॉर्ट के लिए राप को निकले ऑफिस से जी हाँ मैं बस रिशॉर्ट पहुचने वाला था कि रास्ते में दो बाइपनों ने मेरी गाड़ी रोक ली इससे पहले कि मैं कुछ समझ पाता तो उने मेरे फेस पे कुछ स्प्रे किया और और मैं बेहोश हो गया अगर राहुल सही वकपर भाह नहीं पहुचता तो वो हैवान तो रिशी को बेहोशी की हालत में ही डुबो देते और मैं अच्छा उन लोगों ने आप पर कोई समान वगरा चुरह है जी नहीं इन फैक्ट हमारी गाडी भी रिसॉर्ट में चोड़ गये वो लोग तुम्हारी गाडी शॉर्ट भी शौड़ जिचोड़ गया मतलब तुम्हें बेहोश करने के बाद तुम्हारी गारी में तुम्हें डालके बो लोग रिसॉर्ट लेगे इन सब बातों से एक बार तो समझ में आती है कि उन लोगों का मकसद से उन तुमारी जान लेना था लुट पाट करना नहीं पर यह कोई ऐसा आदमी है जिसकी तुमारे से परस्नल द्रश्मनी है पर असा कैसे हो सकता है सर में दिमाग में तो कोई नाम नहीं आ रहा है अ उस बाइक का नंबर देखा तुमें नंबर तो याद नहीं है पर को ब्लैक कलर की बाइक थी अच्छा किस को मालूम था कि आप रिसॉर्ट जाने वाले हैं हमारे सभी दोस जानते थी सर पर वो यह से करेंगे सर मुझे तो बहुत डर लग रहा है अगर उन लगोने रिशी को फिर से मारनी की कोशिश की तो जड़िया मत जब तक हम उन लोगों को पकड़ नहीं नेते तब तक हमारा ओफिसर विबेक 24 गंटे आप लों के साथ रहेगा हम लोगो जगा चाहेंगे जहां पर उन कि अगरें अगरें अगर यही वह जगह जहां उन बदमार्शों ने मुझे बेहोश किया था तुम्हें पक्का यकिन है यही वह जगह है हां सर हाइवे से लेकर मैं रिजॉट आने के लिए इस रासे से आ रहा था और यह पथर भी थे सर वहां पे यही वह जगह है प्रेडी पूर्वी इस जगह को अच्छी तरह से चेक करो शायद कुछ मिल जाए अच्छी तरह प्रेड़ अश्ड़र अच्छी, जा रासे तरहे चारे यहाँ था प्रेस्वाओंगर भ्रेस्ट्प्ट्राइवी तरहे तरहेश्प़र से अप्रेड़र रादे यहें रहँ़ धर जो वेड़ी, पुर्वी! आसर! आसर, यह तो वही बाई के जो अन बदमाशों के पास थी? अहु! मतला, अजनी बाई को यहां पर छपा के वुमारी कार में तुम्हें डालकर, रिसोट लेगे तुम्हारी कार के अक्सिडेंट हुी थी बाई की सा? नहीं तो! तो यह मतगार पर देंट कैसा? प्रेंट देखे लगता है कि अब ये भी एक्सिडेंट हुआ है पुर्वी, आटियो में फोन करके पता करो कि इस बाइक का मालिक कौन है हाँ मैनेजर जब अच्छा, ठीक है हम लोग आते हैं सर, रिसोर्ट के मैनेजर का फोन था उन्होंने सभी मेमानम को रोक के रखा है कोई भी रिसोर्ट रड़के बाहने जा सकता अच्छा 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 वो कुर्सी तो पिल्कुल ऐसी यह जैसे बाकी की कुर्सी आया है सर, मतलब वो कुर्सी इसी रिसोर्ट की पुली उस कुर्सी को में साथ नहीं आया साथ कहां से लेके आएंगे वो लोग किशी को यहीं पे मारने का प्लान था हमका सर पूल के आसपस तो खास कुछ दिखनी रहा है सर तो मैं यह समझो तुम हाथ दो के एक कोने में खड़े हो जाओगे अरे नहीं सर नहीं सर कॉलेज में मुझे स्विमिंग के लिए गोल्ड मेडल मिला था कॉलेज में देड़ी वह बहुत फुरानी बात है मुझे चाइलेंज मत करना सर मैं इतना टेज स्विमिंग करूंगा कि पूल के बाहर भी दूर तक स्विमिंग करता हुआ चला जाओगा अच्छा पूदो सर सर एक बात समझ मने आरे जब उन गुंडों ने रिष्षी को सड़क पर बेहोश करी दिया था तो वो लोग उसे वाही मार सकते थे यहां पर लाकर डुबाने के क्या जरूवत थी यह लोग उसे वहीं फेक सकते थे सर वो गुंडों रिष्षी को यहां पर लेकर आए हो सकता है कि होटेल का कोई आगमी इसमें मिला हुआ हूँ रिष्षी को बेहोशी के हालत में उसी के गाड़ी में यहां अंदर लेकर आए किसीने तो देखा होगा वाचकल ने कैसे नहीं देखा वाचकर ने काइसए नहीं देखा वाचकर यहां पर लेकर वीधा यह लिखेंने जी थे वार पाल केस? हम् एस्टी, इसी के नाम का इनिशल लगता ही है सर, रिशी का तो हो नहीं सकता हाँ मैंजर सब सर आप बेंडाना देखिए आपके मेमानों वे से किसी का तो नहीं है सर ये पूल तो हरोज रात को साप किया जाता है अगर किसी गेस्ट का होता है तो पहले ही मिल जाता तो एकल रात को छुटा होगा यांपरे जब वो लोग रिशी को पूल में फेक रहे थे अजर आपके जितने गेस्ट है होटल में और आपके स्टाफ मेंबस जहीं पहे ना? जी हाँसर, सारे गेस्टों साप को एकटा करके रखा है हमने किसी को भी जाने दी दिये ठीक है पुर्विक, रिशी के कार के अच्छी तरह से तलाशी लो तब तक मैं इन मेमानों का हलचाल पूछ लेता हूँ सर आपलग हमारे से जैसे भी मदद चाते हैं हम उसमें आपका पूरी तरह से साथ देंगे बहुत अच्छी बात है लोग अकसर कानून की मदद करने से कतराते हैं उन्हें लगता है कि क्यों बिनावजय है उसी बत में फसे मगर वो लोगे भूल जाते हैं कि CID और कानून उनी के रख्षा के लिए हम इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं सर आज जो बात रिशी के साथ हुई कल वो हमारे साथ भी हो सकता है इसलिए उस मुझ्रिम को पकड़ने में हम आपकी पूरी मदद करेंगे सर लाट्स गुड़ सोचके बताईए कि कल रात जब रिशी के साथ ये हाथसा हुआ उस वक्त आप में से कोई कमरे से बाहर था किसी ने कुछ देखा नहीं सर उस समय करीब रात के तीन बजे थे और मैं गहरी नीद में सो रहा था अचानक बाहर शोर सुनाई दिया तो मने देखा के कि बच्चा राहूल और रिशी तोनों बेहुस पड़े हैं भिर भी किसी को भागते वे देखा हो या किसी परच्छाई की जहलग देखी हो कोई आहाट सुनी हो नहीं सर शोर सुनने के बाद सबसे पहले कमरे से बाहर कौना है मैं आया था सर या कि रहूल की चीक सुनी मैंने देखा के बच्चा राहूल और रिशी तोनों बेहुस पड़े हैं तो मैंने अला में शुरू कर दिया सर आइसी सर आ ये ये बंड़ना देखा को जानता ही ये बंड़ना किसका है यान से देखे किैंट Всемिट ऑचे को जिए पहनने वे देखा हूं। मैं पिछले एक हक्ते से इसरॉट में हूँ, लेकिन इससा पहनी वहां, मैंने किसी को नहीं देखा। अच्छा रिशी का या श्रेह का किसी के साथ कोई जगला बहास्ट ही जय कोई देखा था। यहार रिजिट में व्हून करने की कोशिश की गई है और यह जो चोटी बात नहीं है और मकोई चोटी बात नहीं है को सकता है तुमारे रिज़ॉप के किसी ने, नहीं नहींज नहीं नहीं सत्ता है Manijer सम्हे बेख़के मेंगेट पर दूटीबी कॉन होता है भॉला कि अदर फॉला तुम्हें ते दिखा ही होगा उन गुंडो को रिशी को पेहोशी के हालत में रिसोर्ट कंदलाते हुए नहीं साव मुझे पता नहीं चला साब क्यो पता नहीं चला उड़ी एक फिल्म देख ग्या नहीं साब वो साब मुझे थोड़ी नीम की प्रॉलम है बज्पने हिशाफिताफ़ काथ 하지 और निकल ह्यार से है साफ, आफ कर दीजी है साफ, मैं में एा जाँगा साफ साफ समझजाए ना साफ, साफ सम्झाействिये प्लीज सार, में एा जाँगा सम्झाइए ना साफ प्लीज robust हावर Singh Sir, Sir Rishi की कार पार्किंग लॉट में नही है क्या? ये केसे हुश सकता? Shriya ने तो कहा तक किया कार पार्किंग लॉट में है सर, मैंने किक नमबर चेक की नमबर चेक है पर रिषी की कार वहाह नही है अब भजब पार्किंग लॉट से कार गायब हो गई है यह कर गई तो गई कहां और उसे कॉन लेके गाया होगा फिड़ी यह हाइवे पर टोल लाका है महां पर CCTV कैमरा लगे बहे है वही से पता चलेगा अरशी की कार कॉन लेकर गया है तेंक यू सो मच सर आप लोगों ने मेरी बाइक लोटादी मैंने तो इसे पाने की उमीदी खो यह यहां यह यह अर्वाइक पेसे दो लोगों की निशान में एक मिश्र विजे के निए गुजरा किसी और का है यह दूसरा निशान चेकर ओए लेटावेस में देखो शायद को पुराना पापी हो गा है आईक अईग्षिन हो गए मैच होगी है है स्रीकान तनुझ स्रीकान तनुझ मतलब स्टी बिंडाना हमें स्रिस्योड के सुमिंग पूल से मिलाथा पोई इस्रीकान तनुझ का है आए स़देखो फोटो है कैसा आई किस देखोड़ी को पुरण तोरी इस से घञेता बड़ा ये निकल पर एख अलो मिस्टर देशी मैं स्पक्टर अभीजीद बोल रहा हूँ अच्छा आप किसी श्रीकान तनुछ को जानते हैं कभी नाम सुना नहीं मैं आपको बार ने बताता हूं थैंक यू थैंक यू बहुत अब जीद हो सकता है किसे ने श्रीकान तोने इसको पैसे दिये हो विशे को मारने के लिए पर है कौन बार ने एक मिड़ी सब्सक्राइब ये विजे की इसे श्रीकान ने चुराया थैंक ये एक मिनिट एक मिनिट इस काड़ी का नंबर है अमेज सीरो वन आर एट त्री फोर त्री ये तो रिशी का रहा है नेकित ताइम नोट करो सब्सक्राइब अब देखना चाहते है कि ये कार रोलना के जब वापस कपते ही सब्सक्राइब सब्सक्राइब इस अब देखने ने किसे अब तक सारे फोटिज है इसमें कुछ रह तो नहीं किया नहीं सब्सक्राइब कुछ भी मिसन नहीं हुआ हमारे कैमरे 24 गिंटे चल रहते है कमाल है रिशी की कार वहां रिसॉर्ट में नहीं है इस टोलना के से वापस नहीं गई तो फिर गई कहां? सर शायद इन गुड़ों ने कोई शॉर्टकट मार लिया होगा नहीं निकिल रिसॉर्ट से शेहर की तरफ जाने का दुसरा कोई रास्ता नहीं सिवे ही एक रास्ता है इसलिए अगर वो लोग शेहर की तरफ गए है तो उने इस टोलनाके से ही गुज़रना पड़ेगा सर इसका मतलब वोग शेहर नहीं गए हाँ इसका मतलब रिशी की कार रिसॉर्ट और चेकनाके के बीच में ही कही है तो एकाम कर रूम में देख और तो रिसम्सर जागता है को अधर से बागा है बाईदर देख लोगा है क्या हुआ? कुछ नहीं सेमा, तुम्हें नहीं किसी को बागते हुए थेखा? बागते हुए? किसको? अभी थोड़ी दर पहले जो इस हॉस्पिटल का ना हो लेकिन हुआ क्या? उसमें वो अपेशन्ट रहुल को मानने के कोशिए की रहुआ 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 यह टीत नहीं हो जाता हुआ देखे, आप लोग घपरा ही नहीं हम लोग इलाज कर रहा है ना आप लोग प्लीज डिसम मत कीजिए रहुआ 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 डॉक्टर इलाज नहीं करेंगे तो अपना राहूल ठीक कैसे होगा प्लीज तुम्हारी ड्यूटी राहूल के पास देखबाल करने की दीना तो फिर पोई आके इसका ऑक्सिजन मास्क कैसे निकाल के गया सर्व मैं तो बस एक मिट के लिए रिसेप्शन पर गई थी और उसे बीच में इस सब हो गया एटर डियो इंजेक्शन तयार करो ये सर्व हूँ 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 अर बबर्बराण को जुवाला तोलना के से रिसॉर्ट के बीच का सारा इलाका चान मारा तो यहां कहीं भी नहीं है कुछ तो है कोई तो ऐसी जगह है जो अमसे मिस्स हो रही है को कार है यहीं पे इसी इलाके में निकल दड़ा यहां का मैप निकलो कर देख लिया और यह वाला इलाका भी देख लिया तो फिर बच्चा क्या और यह जब सुंसान जगह भी देख लिए कंप दोहर गाडी ना तोलना के से वापस कई और नहीं यहां पर गयी है एक मैं एक मैं एक मैं एक मैं हमने यह सारा इलाका देख लिया है सिर्क यह अरे हां यह हमारे मज़र से करें चीब है लीला जील सर गाड़ी जील में है मेरी राहुल ने किसे क्या बिगाड़ा कि कुई उसकी जान नेना चाहता है प्लीज तुम चुप जाओ सब ठीक हो जाएगा पकड़ा जाएगा वो जरूर पकड़ा जाएगा थेखे जाएगा बिलकुल फिकर बत कीजिए किसी सब और मेरा किकल चिर उता जए अनके या अनक व इस अनक विर आपकी हो 11 बेटे की खोने की फिक्र ही नहीं बेटे को खोने का गम क्या होता ये भी मैं सबच सकता हूँ अगवान न करें किसी भी माबाप को ऐसे गम से गुजरना पड़े मगर सार हम तो अपना राहुल खोई चुके थे ना देखिए अब आपकी बेटे राहुल को कुछ नहीं होगा आप चिंता मत कीचे प्लीज बिल्कुछ चिंता मत करता हूँ सर मुझे तो लगता है कि जो हमला राहुल पे किया गया है और जो हमला रिशी पे हुआ है उन दोनों के बीच में कोई न कोई कोई करनेक्शन जरूर है सर शायद दोनों पे हमला करने वाले लोग एक हैं सर वो लोग रिशी को तो मानने से दे कहीं इसलिए तो राहुल पे हमला ने किया उन लोग ने यह राहुल जरूर उन गुनेगारों के बारे में कुछ तो जानता है जिसकी वज़े से उन्हें खत्रा है और उन्हें डर है कि राहुल ये बार हमें बता न दे सर प्रतु राॉल पे तो दोबार हमाला ऐ सकता है सिर यह जो सकता है यसलिए पता लगाना होगा कि वह लुग है को हे वही को वही तो यह लूग है को तुछ राउल जेस आैसी यु में था उस आइसी यु के बाहर कॉरीडोर्स में क्या हो रहा था वो देखने आमें, चार और पाट बजे के बीच जी सर्फ सही रहां दिखाने करतार तो प्रिखंटर तो सब्याँ जीक बज दिक बजलिए र्दानें दरे खाएंग बेंगा, बसके जाएंगा तुचिन! ये नर्स चिला तेवे बाहर आई इसका मतलब है आपर भावल के साथ जो कुछ भी हुआ है उस वाट बॉय ने ही किया यह जो कि इस नर्स से पहले सिर्फ वाट बॉय ही अंदर गया था ऐगे चालाव, जी स्याँ राउड दाउड अपर जूइज पर जूआज आपना नीश जूए पार सुआए इस पर जूएगा ये अखरेगा। झाल ओप में वाल उड दो आःकिन एं कि वार्जा खरा पर यहां ये जिखए वहिंगा तरे लॉब डचिन जिख जोन्हीं दिखा ऐस इस तर दियान दो इस दियान दो किया सर्ड वोई इस पॉल बोर्गोई के हाथ भी तर यह तो लड़की यहाथ है और यह यह तो लड़की और हाद पर जो अंगूटी है, वो भी लड़की की है। मतलब, सर इन कुन्हेगारों में एक लड़की भी शामिल है। आज सचेन, कुन्हेगारों में लड़की भी शामिल है। उठा और उपर अठाए। दिखा एक अगारी? जाए। फिशव फिकाँ ऑर प्पाँँ आण आराम ते आराम ते ऊपरनो आज जीटो लेके आण आ राम्चे लो दीचे लो दीचे लो दीचे लो मैं 018-8343। गाड़े तु रिशि की है। मॉय गॉडूव। अभी जीचे लगा था इस केसमें कोई खुण खराबा नहीं है। मगर एक लाश मिली गई। तो अन लोगों ने रिशि को पानी में तुबोने के बाद उसकी कार का इस्तमाल किया है। लाज को टिगाने लगाने के लिए लाज को देखे लगता है के जोब इस गंडे पहले ही मौत हुई है इसकी इसका एक्जाक टाइम तो तो सानूम के सावी बताएंगे जाकू के गाव लगते हैं जाज पांच बार मारा है यह नहीं है मॉबाइल पर्स कुछ नहीं है निखिल इसकी फोटो ले लो मॉबाइल पर और रिशी को MMS करो देखो इस आदमी को पैचानता है क्या है वो और उससे कहो कि यह लाज उसके कार के डिक्के में में लिए सर यह रिशी फोन नहीं उठा रहा है है तो श्रिया को फोन लगाँ सर यह श्रिया भी फोन ने उठा रही है हाँ एक मिनगा मैं जरा विए को फोन करना तमाले विवेग भी फोन ने उठा रहा है इनों लोग फोन ने उठा रहा है कहीं वो फोनी प्रेशी के घर तो नहीं पाँच गया अब घबराने वाली कोई बात नहीं है यह जरा रहा है यह लोग अफ़ देंगर हाँ है अबरहान का लाग लाग शुक्र है मेरा बीटा भी बल्कुल ठीक है प्रिती जी आपका यह राहूल इतना बहादूर बच्चा है, मौत से भीडने के लिए डरता नहीं है, इसके हम जितनी तारीफ करें ना कम है, थैंकियो उक्का राहूल, देखो बेटा, मैं तुमसे कुछ सवाल पूछूँगा, सही सही जवाब दोगे, अंकल कुछ भी पूछ लेजब पर मैक्स का सवाल मत पूछना, मुझे डर लगता है, अरे, इसमें मैच से का तरने वाई बात, तुम एक बार ठीक हो जाओ, तुम मैं सिखाँगा मै अच्छा राहूल, एक बात बताओ, जब तुम रिशी को पानी में डूपने से बचा रहे थे, उस वक्त वहाँ पर कोई और भी था, नहीं सर, सिर्भ वो दो आदमी थे, कोई लड़की वगरा नहीं थे, नहीं अंकल लड़की तो नहीं, अच्छा लड़की नहीं थे, मग देखो बिटा, यहाँ यह सब लो हे ना, सम अपनी ही है, दरुमन, बताओ, अंकल, वो जो रिशी है ना, वो रिशी नहीं, वो तो कोई और ही है, क्या, रिशी रिशी नहीं है, मतलब, जिस माधि में को मैंने डूपने से बचाया था, वो रिशी नहीं है, वो तो कोई और ह तो वो आजमी वो नहीं है? नहीं अच्छा राहू रे तुमने तो उसे डोगने से बचाया है तुम्हे उसकी शकल भी तो देखी होगी वो दिखता कैसे है? ने अंकल शकल नहीं देखी चलो कोई बात ने अच्छा ये तो बताओ कि क्या हो प्सक्काटव था बता है दिदा था अंकल वो लंबा भी नहींता और अटबा भी नहींता ना लंबा था ना अटबा तुम्हे कुछ अओ यादाता है तुम्हे है? देया अच्छा? यह बात है सर ना विवेक फोन उठा रहा है और ना ही रिशिवर्स और यह कोई दर्वाजा भी नहीं खुल रहा है अंदर कुछ होतो नहीं गया साचित जाए दर्वाजा खोलो सर लगता है घर में कोई नहीं ऐसा होता तो विवेक हमें इंफॉर्म करता उससे भी कुई कांटेक्ट नहीं हो रहा है कुछ और ही बात है चेक करो भर को अच्छी तरह से रिशी वो में खौड़ सर जल्दी आई है आप एड़ी रिशी सर है तुमार क्या है तरता है चाको मारा है तर इसके पेट में चार पांच जगा मारा गया चाको हम सर इसके गले पे स्टी लिखावा है स्टी स्टी को लिखावा है असने आप mm श्रिया का नाम तो श्रिया कुमार है स के लिखावना चाहिए था स्टी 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 श्रीकान तनुच श्रीकान तनुच सर्या को यह आतमी है ना? जिसने विजय की पािक चुराइ थी. राऑल कह रहा था, इस अधमी रिशी नहीं है यह आदमी है श्रीकान तनुच अगर यह रिशी नहीं है तो रिशी को नहीं है सर रिशी वो आदमी है जिसके लाश हमें जील में से मिली है गाडी के अंदर से Oh my God दिविक दिविक तुम ठीक तो ना दिविक Oh my God Sir विविक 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 सिर्के पीछे चोट लगी वेजर वियोश है विविक उट्जा विविक मैं आएंदा तुस्सें कभी पात नहीं करूंना विविक प्रेड़ी इसे हॉस्पिटल लेके आपास Sir विविक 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 एये इसे मजे ब़ुठल का मर दो जहाएं मार दो मुझे मार दो कょूँ भी अछिया थो तरलगा अशरेश को मुझे छेल लिया ठीओ पकिड दिया रॉब दो अज़ नहीं जिसका दिमाग को जादा इतेच चलता है मतलब कोई कोई लड़की है एक ऐसी लड़की जिसे अंगुटी पहनने का बहुत शॉक है कासकर यह वाली अंगुटी और हाग पर जो अंगुटी है वो भी लड़की की है यह अब क्या कह रहे है ठीक कह रहे है अंगुटी तो पहन ली अब हथकरी का सेवर भी पहन लो अपने हाथ में लिए अँए यह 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 जो व्लोग कैसी बाते कथ यह आप लोगों कोई जालत फैम हुए है यह जो पको सच बताऊंगी अरे रे, जियाईडी से बज़ कर भाग रही है। हाँ प्रिशी को बेने ही मरवाया है। ऐसी क्या मजबूरी थी जो अपने इस सुहा को अपनी हाथों से उचाड दिया। हाँ? पैसों के लिए रिशी की मौत से मुझे दो करोद रुपए में लेवाले थे। इंशॉरंस के। देवा रे देवा कैसी वाइफ हो तुम। पती से ज़्यादा पैसों से प्यारा। मेरी वाइफ सुने कि तुम। और तुमने श्रीकांत को सुपारी दे दी। ताकि वो रिशी को मारते है। लेकिन श्रीकांत और उसके बेवकूफ गुंडे ने रिशी की लाश को बांद कर स्विमिंग पूल में डाल दिया। अगर इंशॉरंस कंपनी वालों को पता चल जाता कि रिशी का खून हुआ है। तो पैसे इत्ते हसानी से नहीं मिलते हैं। और इसलिए तुमने राएल के भेयोच होते ही रिशी की जगा श्रीकांत को लिटा दिया। और उसके बाद ये नाटक किया कि श्रीकांती रिशी है। हाँ, और तब श्रीकान के गुंडे ने रशी की लाश को गाड़ी में रखकर छील में धकेल दिया और जैसे ही तुम्हारा काम हो गया तुमने श्रीकान को भी खतम कर दिया हाँ, क्यूंकि मेरा काम हो चुका था फेर श्रीकान की क्या जरूरत थी सिर्फ इतना ही नहीं, तुमने तो राहुल जेसे एक मासुम बच्चे की चांब लेने की भी कोशिश की तुकि राहुल ना पहचान दिया था कि या आदमी रिशी नहीं है तुम्हारी आत्मा से इतनी भी आवाद नहीं निकली कि जो तुम कर रही हो गलत है सोने के सिक्कों के खंखनाट के आगे सारी आवाजे तब कर रह जाती है सिपी सहाब तो बिर उनी सिक्कों की खंखनाट को सुनते सुनते चर जाओ आपकी पर दो दो खून युकिये तुम्हे पुजी देना, मुजी देना, एक बद तु चॉकलेट का पुजी देना रहुलना में बताया था कि उसादमी की जान बचाते वक्त उसे डर लगा था लेकिन फिर भी उसने वो काम किया भाई हम इंसान डर स्वभाविक है मगर असली वीर वही है जो डर पे काबू पाये और वही करे जो उसका दिल चाहे जैसा रहुलने किया हर इंसान के अंदर समाज के लिए कुछ कर गुजरने का जजबा होता है जरूरत है उसे जगाने की अन्याय और अपराथ होता देख मुह मत मुड़िये टट के उसका मुकाबला कीजिये इसी का नाम तो बहादरी है